नमस्कार, लोकसभा चुनाव से जुड़ा capital TV का खास शो 24 करण विपक्ष बेदम देख रहे हैं आप। मैं हूं आपके साथ पूजा। कांग्रेस पार्टी ने लोकसभा चुनाव के लिए दिल्ली की तीन सीटों पर उम्मीदवारों के नामों का ऐलान कर दिया है। कांग्रेस ने चांदनी चौक संसदीय सीट से जेपी अग्रवाल, उत्तर पूर्वी दिल्ली से कन्हैया कुमार और उत्तर पश्चिम दिल्ली से उदित राज को मैदान में उतारा है। और उम्मीदवारों के नाम के ऐलान के बाद दिल्ली में कांग्रेस के नेताओं की पहली बैठक हुई और पहली ही बैठक में जमकर बवाल हो गया। कन्हैया कुमार को टिकट मिलने की वजह से कांग्रेस में असंतोष सामने आ ही गया। बैठक में कन्हैया कुमार और संदीप दीक्षित के बीच में जमकर लड़ाई हुई है। खबर है कि कन्हैया कुमार के लिए अपशब्द तक कहे गए, जिसके बाद बात और बिगड़ गई और ये बैठक बिना किसी नतीजे के समाप्त हो गई। मतलब बैठक में जिस तरह की बवाल की खबर सामने आई है, उससे इस बात पर मुहर लग गई कि कांग्रेस के नेता कन्हैया के साथ संतुष्ट नहीं है, कन्हैया कुमार का विरोध हो रहा है। तो कांग्रेस की परिचय बैठक में कैसे बवाल मचा, बैठक की अंदर की डिटेल्स आपको बताएंगे। चर्चा के लिए मेरे साथ स्टूडियो में मौजूद हैं capital TV के editor in chief doctor Manish Kumar और एग्जीक्यूटिव एडिटर राजीव जी। सर, आप दोनों का बहुत बहुत स्वागत है।
धन्यवाद।
धन्यवाद।
हमने अपने इसी शो में चर्चा की थी कि बवाल है और आगे और बवाल बढ़ेगा। मीटिंग में इस बात पर मुहर भी लग गई। परिचय बैठक में क्या-क्या हुआ?
देखिए, परिचय बैठक में बहुत सारी चीजें हुई, गाली गलौज तक हुआ, धक्का मुक्की तक हुआ। आपस में कांग्रेसी नेता लड़ गए, कुछ लोग लड़ रहे थे, कुछ लोग तमाशा देख करके आनंद ले रहे थे कि ठीक हुआ। क्या-क्या उसकी डिटेल्स है वो राजीव आपको बहुत बेहतर तरीके से बताएंगे। लेकिन एक बात जो दिल्ली में बैठे हुए पत्रकारों के लिए, जो कांग्रेस की वंदना में, राहुल गांधी के प्रचार में अपनी सारी ताकत और एनर्जी झोंक चुके हैं, वो उनको समझ में आना चाहिए कि थ्योरी दिया जा रहा है। क्या थ्योरी दिया जा रहा है? वोटिंग बड़ा कम हुआ है, भारतीय जनता पार्टी को बड़ा नुकसान होने वाला। अरे भाई, वोटिंग इसलिए कम हो रहा है कि कांग्रेस पार्टी और विपक्ष के लोग जो है वो हिम्मत हार चुके हैं, आपस में लड़ रहे हैं, एक दूसरे को हराने के लिए मेहनत और कोशिश में लगे हुए हैं और प्रचार प्रसार के लिए कोई जा नहीं रहा है। और सबसे बड़ी चीज जो अब धीरे-धीरे सामने खुलकर आ रही है कि मुस्लिम मतदाताओं की भी वोटिंग बड़ी कम हुई है। एक हारा हुआ जनरल, एक हारी हुई आर्मी, रिजल्ट आंखों के सामने है, तो उस टीम में क्या होगा? गाली गलौज, मारपीट। और कन्हैया, सिर्फ कन्हैया की बात नहीं है, जेपी अग्रवाल को अगर छोड़ दे तो कांग्रेस के दोनों ही उम्मीदवार को कहा जा रहा है कि ये बाहर से कहीं से उठा करके हमारे माथे पर रख दिया गया है। उदित राज को भी मुसीबत, और कन्हैया कुमार के लिए तो आप ये समझिए कि कांग्रेस पार्टी स्वयं मेहनत कर रही है कि कैसे इसको हराया जाए।
बिल्कुल, और कन्हैया कुमार को बाहरी नेता भी बताया गया इस मीटिंग में। लेकिन अगर डिटेल्स में सर आपसे समझे तो मीटिंग के अंदर क्या कुछ हुआ, कैसे बवाल की शुरुआत हुई और उसका नतीजा क्या रहा?
देखिए, जिस तरीके से कन्हैया कुमार के लिए परिचय मीटिंग रखी गई थी, क्योंकि वो दिल्ली की राजनीति करते नहीं हैं, North East Delhi के बारे में ज़्यादा जानकारी नहीं है, उनके नेताओं से मुलाकात नहीं हुई, और अगर देखा जाए तो उस गठबंधन सहयोगी आम आदमी पार्टी के साथ तो बाद में होती, पहले तो कांग्रेस के लिए उन नेताओं के साथ मुलाकात करनी थी। इसमें कई पूर्व कांग्रेस के विधायक थे और प्रदेश अध्यक्ष अरविंदर सिंह लवली, प्रदेश प्रभारी दीपक बाबरिया, ये सारे लोग वहां पर बैठे हुए थे। कुछ ब्लॉक लेवल के कार्यकर्ताओं को बुलाया गया था, मतलब मंडल जो यहां पर है, मंडल के कार्यकर्ताओं नेताओं को बुलाया गया था और मंच पर ये कुछ वरिष्ठ नेता थे, यानी कि जो पूर्व सांसद हो सकते हैं, उसमें से संदीप दीक्षित को भी बुलाया गया था, कन्हैया कुमार जो अभी उम्मीदवार हैं, और फिर दीपक बाबरिया, अरविंदर सिंह लवली और कुछ दो तीन पूर्व विधायक भी बैठे हुए थे। और इसीलिए संदीप दीक्षित थोड़े देर से पहुंचे वहां। वहां पहुंचने के बाद वो मंच की तरफ नहीं गए, बल्कि नीचे जो कुर्सियां लगी थी उसी पर वो बैठ गए। अब ऐसी स्थिति देखकर पहले से ही पता चल गया कि संदीप दीक्षित थोड़े नाराज दिख रहे हैं। पहले अरविंदर सिंह लवली ने उन्हें मंच पर आने के लिए कहा, उन्होंने इशारा करके बताया नहीं हम यहां पर ठीक हैं। उसके बाद दीपक बाबरिया ने भी बुलाया, वो भी उनको इनकार कर दिए। अब कन्हैया कुमार को लगने लगा चुनाव तो हम लड़ रहे हैं, इन लोगों के इनकार इकरार के चक्कर में मेरा सारा प्लान फेल हो जाएगा। तो वो खुद सीट से उठे, संदीप दीक्षित के पास जाकर, मतलब जो ये नौटंकीबाज लोग हैं उनको प्रणाम किया और फिर उन्हें उठाकर लाने की कोशिश किया। मतलब ये कहते हैं कि मान मनोवल की स्थिति जिसमें ऐसा दिखाया जाए कि आप तो मेरे बड़े भाई नजदीकी व्यक्ति हैं, तो हाथ पकड़कर लेकर जाए। लेकिन उसी समय संदीप दीक्षित ने झटक दिया और कहा कि तुम्हारे कारण केवल North East Delhi की बात नहीं है, पूरी दिल्ली में कांग्रेस बेकार हो गई है, कांग्रेस को वोट मिल नहीं रहे, कांग्रेस का समर्थन कमजोर हो गया है और तुम यहां पर हमें मनाने के लिए आए हो। इस बात पर बहस हुई, कन्हैया ने भी बोल दिया कि आप भारतीय जनता पार्टी की भाषा बोल रहे हैं। इस पर संदीप दीक्षित और उनके कुछ समर्थक जो वहां बैठे थे इतने उत्तेजित हो गए कि कन्हैया को गालियां देने लगे। अब शब्द की बात जो मीडिया में चल रही है, गाली गलौज की नौबत आई और उसे कहा गया तुम बाहरी हो, दिल्ली की राजनीति अभी तक नहीं किए, राहुल गांधी की दलाली करके तुम यहां कैंडिडेट बन गए हो, इसलिए तुम्हारा समर्थन यहां मिल जाएगा, यह संभव नहीं है। भयानक बवाल चला और फिर ये परिचय क्या करवाते कि खुद का परिचय कन्हैया कुमार भूल गए, वहां से मीटिंग से बोरिया बिस्तर लेकर निकल गए।
जी बिल्कुल, जो बवाल की खबरें सामने आई और ये बताया गया बाद में कि कि जो बवाल हुआ है उसकी जानकारी आलाकमान को दी दे दी गई है। आलाकमान मतलब राहुल गांधी, और राहुल गांधी के ही पसंद है कन्हैया कुमार। क्या राहुल गांधी इस पर कोई एक्शन लेंगे, इस मीटिंग को लेकर कुछ आगे की कार्रवाई करेंगे?
देखिए, गाली गलौज जो हुई कन्हैया की, अगर राजनीतिक दृष्टि से अगर आप देखें तो ये गाली गलौज कन्हैया की नहीं हुई, गाली राहुल गांधी को पड़ी है। दिल्ली के कांग्रेसी नेता, कार्यकर्ता, ब्लॉक स्तर के पदाधिकारी, वहां दो तीन व्यक्ति ही जो संगठन से जुड़े हुए लोग हैं, जो जैसे लवली साहब हैं, वो अध्यक्ष हैं, वो कुछ खुल के नहीं आ रहे, लेकिन फिर भी उन्होंने बीच बचाव करने की कोशिश नहीं की, पहले जम के गाली दिलवाने दिया। वहां आप ये समझिए तमाशा चल रहा है वहां पे, और गालियां किसको पड़ रही है भाई? वो तो अपने से नहीं आकर के लड़ रहा है, कोई निर्दलीय तो है नहीं। राहुल गांधी की जिद की वजह से उसको टिकट दिया गया। अजय माकन उस मीटिंग में नहीं थे, क्यों नहीं आए अजय माकन? अजय माकन अलग अलग लोगों से, सोनिया गांधी से, प्रियंका वाड्रा से, राहुल गांधी से लोगों को भिजवा भिजवा करके ये विनती की थी कि किसी को भी आप दे दे, इस व्यक्ति को नहीं दे, ये व्यक्ति उद्दंड है, ये बाचाल है, ये बड़े छोटे की कोई इज्जत नहीं करना जानता। और मैं आपको बताऊं, कोई यही बात सिर्फ दिल्ली में नहीं हुई, पटना में जब इसको बिहार में जब ये नेतागिरी कर रहा था, कांग्रेस में उसको लाया गया, तो इसने एक मीटिंग सदाकत आश्रम जो कांग्रेस का हेडक्वार्टर है पटना के अंदर, उसने एक मीटिंग बुलाई। वहां के तमाम बड़े लीडर वो नाराज हो गए कि भाई तुम कौन हो मीटिंग बुलाने वाले। और वहां जिस तरीके से आज बीजे आप कांग्रेस में दो बड़े लीडर, आप लाइक करें ना लाइक करें, बस दो सबसे बड़े लीडर कौन है? वो सबसे बड़े लीडर अजय माकन है और संदीप दीक्षित है। ये लवली वगैरह से कहीं ज्यादा बड़ा ओहदा है, वो शीला दीक्षित के सुपुत्र है। और सिर्फ इतना ही नहीं, गांधी परिवार का इस तरह का रिश्ता है। अभी राहुल गांधी से चाबी ले ली गई उनसे घर खाली कराया गया, तो किसके घर में जाकर के रह रहे थे? किसके घर को इन्होंने तय किया था कि भाई घर नहीं मिलेगा तो इसी घर में रहेंगे? वो संदीप दीक्षित का घर है। और उसके बावजूद, इतने क्लोज रिलेशन होने के बावजूद आप देखिए कि इस तरीके से गाली गलौज क्या कर लेंगे राहुल गांधी, क्या कर लेंगे राहुल गांधी, क्या एक्शन लेंगे? कोई एक्शन लेने की पोजीशन में ही नहीं है गांधी परिवार। ये साख जो है वो गिर गई है और इस तरह की खबरें बाहर आएगी तो आप ये समझिए कि कांग्रेसी नेता, कार्यकर्ता जो कांग्रेस पार्टी के लिए घर घर जाकर के वोट मांगते हैं, कौन जा रहा है? कोई जा रहा है? दिल्ली में तो हम लोग रह रहे हैं, हताश बैठे हुए हैं। हमारी कॉलोनी में ही जो लोग कांग्रेस कांग्रेस वो बाकायदा उनके लिए कैंपेन किया करते थे, वो सब भारतीय जनता पार्टी को वोट देने के लिए तैयार बैठे हुए। तो ये तो कहानी हो गई है। तो राहुल गांधी के ऊपर किस चीज का दबाव है कि नक्सलियों के मौत को उसको शहीद बता रहे हैं, नक्सलियों को आतंकियों के साथ खड़े हो जा रहे हैं, पाकिस्तान की भाषा बोल रहे हैं, चाइनीज एजेंट की तरह काम कर रहे हैं और वामपंथियों को टिकट दे रहे हैं अपने ही नेताओं को साइड लाइन करके। जरूर कहीं ना कहीं से दबाव होगा, जॉर्ज सोरोस का दबाव हो सकता है, चीन का दबाव हो सकता है, कुछ न कुछ इसके पीछे गहरा राज तो जरूर है।
लेकिन इस दबाव से तो कांग्रेस पार्टी डूबती नजर आ रही है, क्योंकि चुनाव सिर पर है और ऐसे में कांग्रेस के अंदर इतना ज्यादा बवाल, एक तो ऐसे ही पहले से खबर है कि आम आदमी पार्टी के अलायंस को लेकर भी बवाल है, अब कन्हैया कुमार की उम्मीदवारी को लेकर कैसे होगा चुनाव?
देखिए, कांग्रेस ने यहां पर मान के रखा है कि अब चुनाव सिर्फ नाम मात्र के लिए लड़ रहे हैं। पिछले दिनों जो आम आदमी पार्टी की बैठकें हुई और उसने स्पष्ट तरीके से कर दिया कि हम तुम्हारे लिए प्रचार नहीं करेंगे, और इसके लिए आम आदमी पार्टी ने पूरी व्यवस्था भी कर ली। किराड़ी का एमएलए है, नॉर्थ वेस्ट दिल्ली में पड़ता है, ऋतुराज, उसको साउथ दिल्ली का प्रभारी बना दिया। जब नॉर्थ वेस्ट दिल्ली से चुनाव लड़ रहे हैं उदित राज, अब इन्होंने जो बात कही उसके बाद कहा भाई हम अपने कैंडिडेट के लिए प्रचार कर रहे हैं, आप क्या कर सकते हैं। जब राहुल गांधी फोन करके बोलेंगे कि आप हमारे कैंडिडेट के लिए प्रचार करें तब हम आएंगे प्रचार करने। मतलब एक एमएलए आम आदमी पार्टी का जिसकी इतनी हिम्मत, अखिलेश पति त्रिपाठी मॉडल टाउन से एमएलए है, उसको जेपी अग्रवाल के लिए प्रचार करना चाहिए। वो ईस्ट दिल्ली में प्रचार कर रहा है, जयप्रकाश अग्रवाल का क्षेत्र चांदनी चौक, और वहां पर 10 एमएलए हैं, 10 विधानसभा सीटें हैं।
दस को दस सीटों पर आम आदमी पार्टी की जीत हुई है, मतलब सारे एमएलए आम आदमी पार्टी की, एक भी प्रचार करने के लिए नहीं जाता। ये कांग्रेस के लोग जाते हैं आम आदमी पार्टी के, वहां पर जो संगठन है वो इनके साथ दिखाई नहीं पड़ता। तो दोनों के बीच पहले से ही तनातनी, और उसमें अगर कांग्रेस के नेता कार्यकर्ता भी कन्हैया कुमार के साथ नहीं आएगा तो फिर जो बचे खुचे जेएनयू के लोग हैं, जो इनके पुराने संगठन के लोग हैं, वो कम्युनिस्टों को कन्हैया कुमार अपने साथ ला रहे हैं कि चुनाव प्रचार में 20-50 लोग तो दिखे। ऐसी स्थिति हो गई है क्योंकि कांग्रेस के संगठन के लोग, अरविंदर सिंह लवली जो खुद चुनाव लड़ना चाहते थे कन्हैया की सीट से, कन्हैया को मिल गया, इसलिए तो वो उस समय गाली गलौज के बीच मुस्कुराते रहे। दीपक बाबरिया जिसके कुछ सुनी ही नहीं गई दिल्ली के मामले में, नीचे के संगठन से लिस्ट दे रही है और जो मल्लिकार्जुन खड़गे हैं राहुल गांधी पर टाल रहे हैं, राहुल गांधी वहां से फेंक दे रहे हैं कि नहीं नहीं इसकी जरूरत नहीं है, हम बना के देंगे। तो ये स्थिति है दिल्ली के अंदर। दिल्ली में कांग्रेस ने सरेंडर कर दिया और कन्हैया हो सकता है कि इस चुनाव प्रचार के बीच कई बार इसकी पिटाई भी दिल्ली में हो जाए।
बिल्कुल सर, बहुत बहुत धन्यवाद आप दोनों का।
धन्यवाद।
धन्यवाद।
तो पहले आपके साथ गठबंधन और अब कन्हैया कुमार की उम्मीदवारी को लेकर Delhi Congress में सब कुछ सामान्य नहीं चल रहा है। कन्हैया कुमार की उम्मीदवारी से पुराने नेता और कार्यकर्ता काफी नाराज है और इसी का नतीजा है कि बैठक में जमकर बवाल, गाली गलौज तक की नौबत आ गई। अब चुनाव सिर पर है, ऐसे में कांग्रेस में इतना ज्यादा बवाल बढ़ रहा है जो कांग्रेस के लिए बड़ा झटका है। दिल्ली में भी विपक्ष बेदम है। आप अपनी राय कमेंट कर लिखें। देखते रहिए capital TV. नमस्कार।